तो दोस्तों सेनिक मंत्रा पर दो बड़ी खबरे पूर्व सेनिकों को मिलेगा 220 स्क्वेर मिटर का प्लोट किन-किन फोजी भाईयों को मिलेगा इसका फाइदा पूरे विस्तार के साथ बारत करेंगे दूसरी खबर एक फोजी आये थे छुटी जिनका आई कार्ड लोस हो गय गड़िया था जिसमें हमने फाईर एंड सेप्टि औफिसर कोर्स के बारे में बताया था यह ऐसा को जिसको करने के बाद आप एक ओफिसर के रूप में एक अधिकारी के रूप में अपना सेकंड करियर स्टार्ट कर सकते हैं हजारों फोजी भाईयों ने इसके वोपर certificate भी पा सकते हैं और यह institute सिर्फ फोजी बायों को और एक सर्विस्मेंट बायों को ही course प्रोवाइड करा रही है सिविलियन के लिए यह course प्रोवाइड नहीं करा रहे हैं तो आपके फाइदे की बात है अगर आप जानना चाते हैं तो उपर अभी एक वीडियो आएगा इस वीडियो में हमने इस course के complete फाइदे बताया है और जानकारी चाहिए तो नीचे वाटसेप नंबर दिया है उसके उपर वाटसेप मेसेज करके आप हमसे जानकारी ले सकते हैं या फिर description में मैंने link दिया हुआ है उस पर जाकर आप अपना phone number और नाम फिल करके course के लिए apply कर सकते हैं ओके तो सबसे पहली खबर की 220 square meter का plot किन फोजी बायों को मिल रहा है देखिए राजस्तान government के द्वारा यहां पर एक letter जारी किया गया है जो कि 10 March 2023 को जारी किया गया है यह letter सभी जिला सेनिक कल्याण अधिकारियों को बेज दिया गया है और government of राजस्तान सेलिक कल्याण विभाग की तरब से letter जारी किया गया है प्रावदार है जिसके द्वारा पुर्व सेनिकों को 220 square meter का plot अलोट किया जाता है लेटर में आपको यह प्रावदान भी दिख रहा होगा अब इस प्रावदान में राजस्तान सरकार के दवारा दुबारा शंसोदन किया गया है और 10 March 2023 से इसका amendment जो है वो लागू हो जाएगा यह प्रावदान क्या है मैं वो भी बता देता हूँ देखिए जो गेलेंटरी अवर्ड विजेता है उनको 1975 के एक लेटर के मुताबिक राजस्तान सरकार के पुरुव सेनिकों को 220 स्क्वेर मिटर का प्लोट अवंटित किया जाता था लेकिन उसके लिए उनको 50% कीमत भी पे करनी होती थी लेकिन अब यह जो सुदार किया गया है 10 मार्च 2003 इसको इसमें अब उनको free of cost यह प्लोट अलोट किया जाएगा 220 स्क्वेर मिटर का किन-किन को यह अलोट किया जाएगा ज़रा यह भी देख लीजिए जो गेलेंटरी अवर्ड पुरुव सेनिक है परमविर चक्र है, अशोक चक्र है, महाविर चक्र विजयता है, किर्ती चक्र विजयता है, वीर चक्र विजयता है और सोर्य चक्र विजयता है इनको 220 स्क्वेर मिटर का प्लोट राजस्थान गवर्मेंट की तरब से अलोट किया जाता है तो आप सभी को ये जानकारी पहुँचे और आप सभी इनका फायदा उठा सके और अपने फोजी बायों के साथ इसको शेर कीजिएगा ताकि सभी के पास ये जानकारी पहुँच सके राजस्तान सरकार के इस कदम का हम स्वागत करते हैं और एक विंती करते हैं कि मातर गेलेंटरी अवर्ड को ही नहीं बलकि सभी पुर्वसेनिकों के लिए कुछ ना कुछ व्यवस्ता होनी चाहिए और जिस तरह से राजस्तान सरकार ध्यान दे रही है पुर्वसेनिकों के तरफ उसी तरह से हर राज्य सरकार ने पुर्वसेनिकों के तरफ ध्यान देना चाहिए आपका क्या कहना है कॉमेंट्स करके जरूर बताएगा दूसरी खबर एक फोजी जो के छुटी आये हुए थे हापूर से ये खबर आ रही है हाजी पूर्थाना से जहां पर महमदपूर नाम के एक गाउं में रहने वाले एक फोजी है जो की छुटी पर आये हुए थे और उस समय दोरान फोजी के और उनकी धर्म पत्नी के बीच में कुछ विवाद चल रहे थे अब इस विवाद को लेकर धर्म पत्नी ने फोजी का आईकाड ले लिया और अपने में के चली गई अब फोजी बगेर आईकाड के सर्विस जोइन नहीं कर सकते हैं जब उन्होंने पता किया अपनी पत्नी से बात किया तो उन्होंने कहा कि आईकाड मेरे पास है लेकिन अब आईकाड वापस करने के लिए पत्नी ने 25 लाख रुपे फोजी से मांगे हैं तो दोस्तों जब आईकन दबाईएगा और ओल के नोटिफिकेशन को जरूर क्लिक किजिएगा ता कि हर खबर टाइम से आपके पास पहुंच जाए हमारी मेहनत पसंदा रही है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और आपकी कोई समस्या है तो कॉमेंट्स में हमें पूछ सकते हैं जादा जादा इस वीडियो को सेर कीजिएगा नमस्कार जैहिंत